हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आपकी फ्रेंड संगीता, फिर से स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल संगीता जिमिनिटी गार्डन में जी हाँ, जैसा कि आप देखी रहे हैं, कि आज मैं आपको कौन से पौदे के बारे में बता रही हूँ समझ तो आप सभी गए हैं, इसको कहते हैं गुलदावदी, गुलदावदी की जो पौदे होते हैं वो अभी इसी वक्त, यानि की जो मानसून का मौसम जो चल रहा है न, अकस सितंबर का जो महीना होता है, इसी के अंदर हम लोग इनको, जो अमारे पहले की कोई पौदे अगर आपके पास लगे हैं, तो उन में से आप इस तरह की उपर से डालियां ले सकते हैं, देखिए मैंने जैसे इसके अंदर बहुत सारी लेके, खटी करके रखी है, और मैं आप लोगों को ये बतारी हूँ कि आप इनसे, मतलब एक पौधे से भी आप कित्ती सारी बना सकते हैं मैंने थोड़े अलग-अलग कलर के लिए हैं, मेरे पास सारे कलर की गुल्दावदी है, जैसे कि आपने पहले भी मेरे चैनल में वीडियो में देखा होगा, तो मैंने उन सब में से एक-एक डालियां थोड़के, एक साथ ही खटी कर लिए, और अब मैं इस तरीके की बास्क हम्योन झाल उसकता Judeburg, को हाथ कि ओने अपना से सायब एक सब में सब्त Byज में ने घोतांगे, मानने मैं प securities इसकाई है फार यहां है, तो मैंने इस तरह के लिए रुखी हैं, तो मैंने इस तरह कर बीकरिंग एन में बाड़ारा पती कर comprम फूल्त्य कर जोटी कर दोजरे बन तो आप इतनी एक हाथ बरी जितनी कटिंग ले सकते हैं और अब इनको आप भटा दीजिए जो भी है तो यह कटिंग जो है वो सबसे अच्छी चलती है इस तरह की कटिंग यह आपने ली और आपको इसको इस तरीके से इसको इतना अंदर दे देना है अब कोई प्रॉब्लम प्रेस कर दीजिए ताकि इसके अंदर बिल्कुल भी जगे ना रहे क्योंकि उससे इसमें फंगस लगने का डर रहता है अब यह जो मैं आपको बता दूँ एक मैंने ऐसी लगा रखे थी यह देखिए इस तरीके से इसके सारे पत्ते रिमूव कर दीजिए और बहुत इजी इसे कि आप थोड़ा से टेढ़ा करके इसमें लगाई और इसकी डेफ्ट थोड़ी सी अच्छी रखिए हमोमन हम थोड़ी कम ही लेते हैं लेकिन इस वाली जो पौधा यह गुल्दावदी का इसमें पर्टिकुलर हमें थोड़ा ज्यादा ही जमीन के अंदर यानि मिट्ट के अंदर हमें देना होता है तो मैं आपको फटा फट थोड़े से बता देती हूँ कि कि स तरीके से हमें यह लगाने और एक ही इसके अंदर बहुत सारे पौधे मतलब तयार कर सकते हैं कटिंग सपनी इस तरीके से आप लगा सकते यह देखिए और बहुत ही इजी है कोई प पास में एक साथ खुब सारे पौदे तियार हो जाएंगे और आपको अगर मेरी कोई भी बात बताईवी वीडियो जो मेरे हैं पेड़ पौदों के वह अगर अच्छे लगते हों आपको लगता हो कि आपके लिए फाइदेबंद हैं और यूसफुल हैं और कुछ नॉलेज़ हैं तो प्लीज अगर कोई जानकारी हो कुछ और आप मुझसे जानना चाहें और कुछ और बताना चेहं तो प्लीज अपके कमेंट का स्वागत है उसे लाइक बी करिए शेयर करिए और दूसरे दोस्तों के साथ भी इसे उसे करिए इनफ Shire करिए अब हैं तब अगर आप इसे शेयर करेंगे इसे एप्रिशेट करेंगे तो मुझे थोड़ा सा लगेगा कि हाँ मैं जो मेहनत कर रही हूँ वो सही दिशा में कर रही हूँ और उसमें कोई अगर आपको लगता है कि कुछ और एड होना चाहिए तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं बहुती स्वागत है आपका आपकी सारी सुझाओं का तो वो भी मुझे बताइएगा और एक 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 पोधी को अगर आप कटिंग से तयार करेंगे मेरे ख़ासे बिलकुल मुफ्त हैं यह जो पोधे हैं मेरे पास बिल्कुल FRI में लगे वैं मैं एक पोधा लिया था आप तो बस बहुत आसान है इस तरीके से आप इसके अंदर कम से कम पचास से सो कटिंग लगा सकते हैं बस तरीका वही कि अच्छे से इसको आपको इस तरीके से मिट्टी में देना है और यह में थोड़ा सा फास्ट आपको बता देती हूं एक बार क्यों यह सारी लगाने में तो बहुत लंबा हो जाएगा इस तरीके से पत्ते आप रिमूव कर दीजिए मैंने बहुत सारी कटिंग ले लिए अलग-अलग कलर की और यह मेरी बास्केट बहुत अच्छी त्यार हो जाएगी दस दिन बाद में आप देखिएगा इनमें जड़े आ जाएगी और बहुत ही से यह सारी की सारी बन जाएगी और इनमें अलग-अलग तरह के फ्लार्स पिलेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा यह आप बिल्कुल फ्री में अपने बना सकते हैं तो बस मैं तो यही कहना चाहती हूं कि आप लोग भी अपने घर में इस तरह के पेड़ पोदें लगाए और इनके फूल भी बहुत सुंदर भी लगते हैं और अच्छे भी रहते हैं इनसे मखी मच्छर नहीं आते आपके घर में डैंगू चीकन गोनिया इस तरह के मच्छर नहीं पन पेंगे और खुब सूती तो बढ़ेगी तो एक सकारत मक्ता और इम्मुनिटी हमारे माइन मे पूल हमेशा हमें सकारत मक्ता देते हैं बस यही कहना चाहती हूं चलते चलते कि आप मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करिए लाइक करिए और पेड़ पॉदे लगाते रहे हैं अब देखिए खुब सा रही हो गया आप बस इसमें करना क्या आपको सिरफ पानी देना यह दूप में रख सकते हैं और पानी समय समय पर देना यानि एक दिन छोड़के एक दिन ज्यादा पानी नहीं देना क्योंकि छोटी कटिंग है तो इन ज्यादा पानी के जरूत नहीं है ओके दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बाई टेक कियर ध्यान रखिए ग रख शित रही है घर में रही है